दोस्तों, इंडिया में कम ही Electric scooter है जिसकी प्राइस काफ़ी कम है। अभी के हिसाब से अगर देखते हैं नए प्राइस के हिसाब से तो एक और कंपनी आ चुकी है जिसमें आपको 200 किलोमीटर तक रेंज मिलने वाली है। अच्छी खासी Electric scooter है, बट हाँ आपको रेंज एंड प्राइसिंग जो है अदर Electric scooter से काफ़ी अफोर्डेबल होने वाली है। तो चलिए यार दोस्तों, शॉर्ट टाइम में कुछ इन्फॉर्मेशन अभी जो है आ चुकी है, दो दिन पहले लॉन्च भी हो चुकी है ENIGMA मोबिलिटी की तरफ से AMBIER N eight electric scooter, जो कि देखने दिखाने में अच्छी है, इतनी भी बुरी नहीं है। और गाइज ENIGMA मोबिलिटी जो ब्रांड है वो काफी और भी Electric scooter सेल कर रही है, ऐसा नहीं कि इन्होंने फर्स्ट मॉडल को ही लॉन्च किया है। और सबसे पहले गाइज काफी कम Electric scooter में जो है LFP Battery होती है, जैसे कि इस Electric scooter में LFP Battery मिलने वाली है। सो आपको जो है सात साल से लेकर दस साल तक आपको टेंशन फ्री रह सकते हो। जैसे कि आप सभी को पता होगा LFP Battery जो होती है उसकी साइकिल जो है NMC से डबल ही होती है। पता नहीं यार काफी ब्रांड जो है, काफी कंपनी जो है LFP पर क्यों शिफ्ट नहीं हो रही है। 63 वोल्टेज 60 एच की बैटरी आपको देखने को मिलने वाली है, मतलब आपको फुल आपको रेंज तो 100% अच्छी मिलने वाली है। और सबसे पहले इन्होंने स्पीड पर भी काफी फोकस किया है, काफी कम भी नहीं और काफी ज्यादा भी नहीं है। इसमें आपको RTO registration भी करना पड़ेगा, मतलब आपको स्पीड जो है 50 kmph तक आपको स्पीड मिलने वाली है। तो ये इन्होंने अच्छा किया है, नॉर्मल स्पीड दी है, इसकी वजह से इनकी रेंज जो है 200 किलोमीटर तक जा चुकी है। चार घंटे में फुल चार्ज हो जाती है। इसमें आपको फास्ट चार्जिंग वाला ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। और इन्होंने जो है मतलब एक अफोर्डेबल रेट में प्रोवाइड की है, इसलिए इस Electric scooter में आपको BLDC motor देखने को मिलने वाली है, जो कि 1500 वाट की BLDC motor रहने वाली है। दिखने दिखाने में गाइस लुक वगैरह अच्छा है। फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको जो है GPS, Bluetooth connectivity and और भी कई सारे स्मॉल फीचर जो Electric scooter में आते हैं वो सभी फीचर्स आपको इस Electric scooter में देखने को मिलने वाले हैं। 26 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है। और ये स्पेशली इन्होंने बोला है कि बी टू बी के लिए काफी अट्रैक्टिव हो सकता है। फुट रेस्ट पर भी आपको काफी अच्छी जगह मिल जाती है, तो आप इजीली कुछ भी सामान वगैरह भी कैरी कर सकते हो। जिसे एक्टिवा में काफी कम आपको यहाँ पर साइज मिलती है, बट इसमें आपको काफी बड़ी फुट रेस्ट की साइज भी देखने को मिल जाती है। तो गाइस देखो यार, सबसे पहले अगर आपको रेंज की ही मेनली रिक्वायरमेंट है, लुक वगैरह भी इस Electric scooter का अच्छा इतना भी खराब नहीं है, बट अदर Electric scooter से अगर हम कंपेयर करते हैं तो थोड़ा सा कम अट्रैक्टिव लगता है, बट रेंज अच्छी मिलेगी, अफोर्डेबल रेट में देखने को मिलने वाला है। एंड सबसे पहले गाइज ENIGMA मोबिलिटी जो है वो काफी दिन से जो है अपने Electric scooter प्रोवाइड कर रही है। काफी सारे स्टेट में इनकी डीलरशिप भी प्रोवाइड हो रही है। स्टार्टिंग में इनको जो काफी कस्टमर कम ही थे, बट अभी भी काफी कस्टमर कम ही है, इसलिए इन्होंने इसके प्राइस जो रखी है गाइज, मेनली इसकी price one lakh five thousand rupees ex showroom price रखी है। सो देखने दिखाने में भी अच्छी है, प्राइसिंग भी अच्छी है, लेकिन मेनली दिक्कत यही है कि अवेलेबिलिटी जो है इनकी काफ़ी सारे स्टेट में अभी तक नहीं है, तो यही रीज़न है कि अभी अवेलेबिलिटी इनकी जो है धीरे धीरे बढ़ने वाली है, इसलिए अट्रैक्टिव प्राइस इन्होंने रखा है। सो गाइज आपको क्या लगता है इस Ambier N8 electric scooter के बारे में? कमेंट में जाकर जरूर से जरूर बताएं कि इंडियन मार्केट में जो है कैसे चल सकती है, आपको क्या इसमें अच्छा लगा। और ऐसे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की न्यू अपडेट डेली देखने के लिए चैनल को अभी कभी सब्सक्राइब करना भी ना भूलिए।